हेलो डिवाइन सोल्स, आज है thirty first of December twenty twenty two, यानी कि 2022 का आखिरी दिन। कल से न्यू ईयर स्टार्ट होने वाला है 2023। एक फ्रेश स्टार्ट करने जा रहे हैं हम, एक न्यू बिगनिंग होने वाली है हमारी लाइफ की। तो 2023 की फ्रेश स्टार्ट करने के पहले 2022 में हमने जो भी negative emotions दिए हैं, जो भी ब्लॉकेजेस क्रिएट किए हैं, हमें उन सभी को क्लियर करने की ज़रूरत है, जिससे कि नया साल का हर दिन बहुत ही फ्रेश हो, बहुत ही अमेजिंग हो, बहुत ही सेलिब्रेशन से, खुशियों से, गुड न्यूज़ से भरा हो। तो क्या करें हम जिससे कि हमारे सारे negative emotions और ब्लॉकेजेस ईजीली क्रिएट ईजीली ख़त्म हो जाएं। सो गाइस, आप सभी जानते हैं कि Ho'oponopono प्रेयर करके हम अपने सारे negative emotions को, ओल्ड baggage को क्लीन कर सकते हैं। सो, आज के वीडियो में मैं यही बता रही हूँ कि हमें किस तरह से Ho'oponopono प्रेयर करनी है अपने ईयर 2022 के लिए, जिससे कि हम एक फ्रेश ईयर स्टार्ट कर सकें। अब आप कहेंगे कि हमें ये Ho'oponopono प्रेयर की ज़रूरत क्यों है? सो, क्या होता है कि जब हम कोई गार्डन बनाते हैं या हम किसी पॉट में भी कोई नया प्लांट लगाते हैं तो हमें पहले उसकी मिट्टी क्लीन करनी होती है, हमें पहले ग्राउंड को क्लीन करना होता है। वहाँ पर जो भी कंकड़ पत्थर पड़े होते हैं, कांटे होते हैं, या पॉट में अगर ख़राब मिट्टी है तो हमें उस मिट्टी को रिप्लेस करना होता है एक फ्रेश वन, एक अच्छी मिट्टी के साथ, जिसमें कि एक नया प्लांट ग्रो कर सके। उसी तरह से जब हम अपने माइंड में कुछ न्यू स्टार्ट कर रहे हैं, हमें कुछ न्यू क्रिएट करना है, हम आज तक जैसी लाइफ जी रहे हैं हमें आगे वैसी लाइफ नहीं चाहिए। हमें अपनी लाइफ को अगर बदलनी है तो हमें पहले अपनी पुरानी अजम्पशंस, पुराने निगेटिव थॉट पैटर्न्स को, पुराने बिलीव्स को, पुराने हमें जो भी ब्लॉकेजेस है, जो भी क्लटर भरा हुआ है हमारे माइंड में, हमें उस सबको डीक्लटर करने की ज़रूरत है। कहते हैं ना, किसी रिलेशनशिप में भी जब कुछ ख़राब हो जाता है तो लोग कहते हैं कि पुराना ख़त्म करके आगे बढ़ो, यानी कि पुराना भुलाकर एक नई शुरुआत करो। उसी तरह से जब हमें एक न्यू लाइफ क्रिएट करनी है तो हमें पुरानी अपनी सारी ओल्ड हैबिट्स को छोड़ना होगा जिनसे हमें कुछ भी रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं। हमारी पुरानी सारी अजम्पशंस, पुराने निगेटिव थॉट पैटर्न्स, पुराने वो बिलीफ्स जिनसे हम आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, जिनसे हमें अपनी डिज़ायर्ड लाइफ नहीं मिल पा रही है, हमें उन सबको डीक्लटर करने की ज़रूरत है। सारे जो भी negative emotions हैं, जेलसी है अगर हमारे मन में, कंपटीशन वाली फीलिंग है किसी के लिए बिना बात के, किसी भी तरह का डर है अगर आपके मन में, कोई भी वीकनेस है, आप खुद को कमज़ोर समझ रहे हैं दूसरों से, आप खुद को डिसरिस्पेक्ट कर रहे हैं, अगर रिग्रेट होंगे आपके मन में बहुत सारे कि ये पूरा साल वेस्ट कर दिया है आपने और कुछ भी एक्शन नहीं ले पाए हैं आप, यानी कि आपके न्यू ईयर में लास्ट ईयर आपने कुछ ना कुछ रिजोल्यूशंस होंगे आपके, जिन्हें आप नहीं कर पाए हो अचीव, आपके जो गोल्स आप अचीव नहीं कर पाए हैं इस साल में, तो उन सब के लिए आपके मन में जो भी निगेटिव इमोशंस आ गई हैं, रिग्रेट होगा आपके मन में कि आपने कुछ भी टाइम पर एक्शन नहीं लिया, तो आपको आगे बढ़ने से पहले उन सारे निगेटिव इमोशंस को क्लीन करने की ज़रूरत है। अगर आपके मन में किसी भी तरह की वरी है, डिप्रेशन है या सेल्फ लव की कमी है आपके अंदर और आप डेली सोचते हैं कि आज से मैं सेल्फ लव स्टार्ट करूंगी या आज से मैं मेडिटेशन स्टार्ट करूंगी, लेकिन आप अभी तक भी अगर नहीं कर पाए हैं और उसको लेकर आपके मन में गिल्ट है कि मैंने पूरा साल वेस्ट कर दिया और कुछ भी नहीं किया, अपने लिए कुछ भी एक्शन नहीं लिया, तो आपको इन सब के लिए खुद को माफ़ करने की ज़रूरत है। अगर आपके मन में किसी भी तरह का कोई एंगर है या हेट्रेड वाली फीलिंग है किसी के लिए भी, खुद के लिए भी अगर है, तो आपको खुद को भी माफ़ करने की ज़रूरत है। अगर आप हमेशा कंप्लेन करते रहते हैं कि मेरी लाइफ में ये चीज़ नहीं है, वो चीज़ नहीं है, अगर आप हमेशा लैक पर फोकस करते रहते हैं तो ये भी एक नेगेटिव इमोशन है, ये भी एक ब्लॉकेज है जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहा है। अगर आपको लोनलीनेस फील होता है या फिर आपको चीटिंग जैसी फीलिंग होती है या आपके लाइफ के किसी भी एरिया में हेल्थ, रिलेशनशिप, करियर या मनी, किसी भी एरिया में फ्रस्ट्रेशन है, डिससेटिस्फैक्शन है या आप खुश नहीं हैं अगर किसी भी तरह से, तो आपको ये सारे निगेटिव इमोशंस को क्लीन करने की ज़रूरत है जिससे आप एक न्यू ईयर के साथ एक न्यू फ्रेश स्टार्ट कर सकें। So let's start now. I am sorry dear 2022 if I have ever created any negative emotions for any soul, for any person, for anything. अगर मैंने इस 2022 ईयर में किसी के लिए भी, किसी भी पर्सन के लिए या किसी भी चीज़ के लिए कुछ भी नेगेटिव सोचा है या कुछ भी नेगेटिव किया है या कहा है, तो मैं पूरे मन से सबसे माफ़ी मांगती हूँ। I am sorry, please forgive me, thank you so much, I love you. I am sorry 2021, sorry, I am sorry 2022. अगर इस ईयर में कुछ भी मैंने गलत किया है अपने गोल्स को अचीव करने के लिए, अगर मैंने कोई भी एक्शन नहीं लिया है या कुछ भी ऐसा है जो मैंने नहीं किया है या किसी भी काम को बार-बार मैंने पोस्टपोन किया है, प्रोक्रेस्टिनेट किया है या डिले किया है किसी भी तरह से अपनी गलत सोच की वजह से, तो I am sorry 2022, please forgive me, thank you so much for forgiveness, I love you.
I am sorry 2022, अगर इस ईयर में मैंने अपने पेरेंट्स के साथ किसी भी तरह से रिलेशनशिप ख़राब की है या उन्हें कभी भी कुछ भी बुरा कहा है या उनके बारे में बुरा सोचा है, उन्हें हर्ट किया है अगर मैंने किसी भी तरह से, तो I am sorry, I am sorry my parents, I am sorry पापा, I am sorry mummy, आपको मिसअंडरस्टैंड करने के लिए, आपके साथ सही बिहेव ना करने के लिए, आपको ट्रस्ट ना करने के लिए, आपको डिसरिस्पेक्ट करने के लिए आई एम सॉरी, आपको ना समझने के लिए आई एम सॉरी, आपके साथ आर्ग्यूमेंट करने के लिए I am sorry, please forgive me. Thank you so much papa mummy हमेशा मेरा सपोर्ट करने के लिए। Thank you so much papa mummy हमेशा मुझे बहुत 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 प्यार प्यार करने के लिए। Thank you so much papa mummy हमेशा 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 मेरे साथ होने के लिए। Thank you, thank you, thank you so much. I love you, I love you, I love you. इसके बाद हमें अपने सिबलिंग्स को भी सॉरी बोलना है, क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे सिबलिंग्स के साथ भी हमारे कुछ ऐसे मोमेंट्स हुए होंगे जब हमारी उनसे किसी ना किसी बात पे कोई ना कोई आर्ग्यूमेंट हुई होगी या फिर किसी तरह से हमने उनके लिए बैड फील किया होगा। तो अब हमें अपने सिबलिंग्स को भी I am sorry कहना होगा। Okay, so I am sorry my siblings. यहाँ पर आप अपने भाई बहन का नाम लेकर कह सकते हैं कि I am sorry, please forgive me, कि अगर कभी मैंने आ, कुछ मिसअंडरस्टूड किया है आपको या किसी भी तरह से हमारे रिलेशनशिप के बारे में कुछ भी गलत सोचा है या किसी भी तरह से मैंने आपको हर्ट किया है या आपकी ग्रोथ में मैंने कभी भी हर्डल बनने की कोशिश की है। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम अपने भाई बहन की ही ग्रोथ में ही कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा कर देते हैं कि हम एक हर्डल बन जाते हैं, हम एक ब्लॉकेज बन जाते हैं और हमें पता भी नहीं चलता है। तो I am sorry my siblings, I am sorry, please forgive me. Thank you so much world के बेस्ट भाई बहन होने के लिए। Thank you so much, I love you. इसके बाद हम अपने सारे फ्रेंड्स के लिए भी Ho'oponopono कह सकते हैं कि I am sorry my dear all friends. कुछ भी अगर हमारे बीच किसी भी तरह का कुछ भी नेगेटिव अगर क्रिएट हुआ है कभी भी जाने अनजाने में, तो I am sorry my all friends. आप अपने फ्रेंड्स का नाम लेकर भी बोल सकते हैं उन्हें sorry and please forgive me, thank you so much, I love you. सबसे पहले हमें मोस्ट इम्पोर्टेंट हम खुद हैं, तो हमें सबसे पहले खुद को अपोलोजाइज़ करने की ज़रूरत है, क्योंकि पता नहीं कितनी बार ऐसी सिचुएशंस हुई होंगी कि हमने खुद को कर्ज किया होगा, कितनी ऐसी सिचुएशंस होंगी कि हमने खुद के बारे में बहुत बुरा बुरा कहा होगा, हमने कंप्लेन की होगी खुद से, हमने खुद को क्रिटिसाइज़ किया होगा, हमने कभी मिरर में खुद को देखकर अच्छा फील नहीं किया होगा, हमने खुद के लिए बहुत बुरा बुरा कहा होगा कि आ, हमने अपने लिए कुछ गलत किया है या हम इतने अच्छे नहीं हैं, या हमने अपने लुक्स के लिए भी कहा होगा, या हमने कभी ना कभी अपनी डेस्टिनी को, अपने लक को भी आ, कुछ ना कुछ बहुत ही कर्ज किया होगा। तो इस तरह के जो कुछ भी हमने गलत वर्ड्स अपने लिए आज तक भी कहे हैं, हम खुद इस दुनिया में अपने लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले खुद से माफ़ी मांगिए, मिरर में देखिए अपने आप को और बोलिए अपना नाम लेकर I am sorry, please forgive me कि मैंने कभी भी तुम्हें हर्ट किया है या कभी भी तुम्हें बुरा फील कराया है, कभी भी तुम्हें रुलाया है अगर, तो I am sorry, please forgive me, thank you so much मुझे बहुत प्यार करने के लिए, थैंक यू सो मच हमेशा मेरे साथ होने के लिए। क्योंकि जब भी आप लोनली होते हैं, कोई भी आपके साथ नहीं होता, लेकिन आप हमेशा अपने साथ होते हैं, तो आपको सबसे पहले खुद को थैंक्स कहने की ज़रूरत है। खुद को थैंक यू कहिए, खुद को आई लव यू कहिए, खुद को एक ब्यूटीफुल सा हग दीजिए मिरर में देखकर, और खुद को बहुत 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 ज़्यादा प्यार करिए, अपने खुद को अप्रिशिएट करिए, आपके कितने ब्यूटीफुल हैं आप, कितना प्यारा फेस दिया है भगवान ने आपको। खुद को बहुत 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 ज़्यादा अप्रिशिएट करिए, अपनी स्किल्स के लिए अप्रिशिएट करिए, अपनी ब्यूटी के लिए अप्रिशिएट करिए, अपनी हर एक चीज़ के लिए, अपनी परफेक्ट हेल्थ के लिए भी अप्रिशिएट करिए। Thank you, thank you, thank you so much myself, I love you. इसके बाद नेक्स्ट आपको क्या करना है, आपको अपने सारे H R C M goals के लिए, हर एक चीज़ के लिए आपको माफ़ी मांगनी है। आपको बोलना है I am sorry my health. अगर आपने कभी भी इस ईयर में अपनी हेल्थ को इग्नोर किया है या कभी फॉर ग्रांटेड लिया है या कभी आप बीमार हुए हैं किसी भी वजह से, तो आप अपनी हेल्थ को सॉरी बोलिए कि I am sorry my health, please forgive me, thank you so much to keep me alive today. क्योंकि आज आप ज़िंदा हैं, 2022 के एंड में आप ज़िंदा हैं कि जिससे आप एक नया ईयर देख सकें 2023। तो आप अपने आप को थैंक्स कहिए उसके लिए, अपनी हेल्थ को थैंक्स कहिए, thank you my health, thank you so much, I love you. अपने रिलेशनशिप के लिए, अपने हर एक रिलेशनशिप के लिए जो भी आपके लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिलेशनशिप है, सबसे पहले अपने पेरेंट्स, अपने सिबलिंग्स, उसके अलावा आपकी रिलेशनशिप में आपके फ्रेंड्स, आपके नियर बाई जो भी सबसे ज़्यादा आपके क्लोज हैं, अपने स्पाउस के लिए कह सकते हैं आप, अपने पार्टनर के लिए कह सकते हैं, अपने बिजनेस पार्टनर के लिए, अपने कलीग्स के लिए, अपने बॉस के लिए, सबके लिए कहिए I am sorry my all relationships, please forgive me कि मैंने कुछ भी गलत किया है अगर कभी भी किसी के साथ, I am sorry each and every one, please forgive me, thank you so much. उन सबको नाम लेकर थैंक यू कहिए मेरे साथ होने के लिए, थैंक यू सो मच मुझे बहुत प्यार करने के लिए, मुझे बहुत रिस्पेक्ट करने के लिए, थैंक यू सो मच मुझे अपना वैल्यूएबल टाइम देने के लिए। क्योंकि आप कभी भी किसी भी फ्रेंड से बात कर रहे हैं तो वो आपको अपना टाइम तो दे ही रहे हैं ना, तो उन सबको थैंक्स कहिए and I love you all. उसके बाद आपको अपने करियर को भी अपोलोजाइज़ करना है कि I am sorry my career, कि करियर में आपने कभी भी कोई भी गलत एक्शंस लिए हैं या टाइम पर एक्शंस नहीं लिए हैं, तो कहिए I am sorry my career, please forgive me. Career को लेकर आपके मन में जो भी नेगेटिव चीज़ें हैं उन सबको आप नाम लेकर कहिए, यहाँ पर मेंशन करिए कि I am sorry for not doing uh, good things at the right time. I am sorry my career, please forgive me, thank you so much, I love you. इसके बाद आप अपने मनी को कहिए Ho'oponopono. मनी के लिए आपके मन में जितने भी निगेटिव थॉट्स हैं, जो भी लैक वाली फीलिंग्स हैं, जो भी पुअर वाले थॉट्स हैं आपके, जो भी निगेटिव बिलीफ्स हैं, उन सब के लिए कहिए कि I am sorry money, please forgive me. इसके बाद थैंक यू कहिए हर एक मनी के लिए कि आपको बचपन से लेकर अब तक एक एक रुपया जो भी आपको मिला है, जितना भी आपने खर्च किया है अपनी ज़रूरतों पे, आपकी जितनी भी ज़रूरतें पूरी हुई हैं, आपने शॉपिंग भी की है, आपको डेली फूड भी मिल रहा है, आपको अच्छे अच्छे कपड़े भी मिल रहे हैं, आपके पास अच्छा घर है, आपके पास इलेक्ट्रिसिटी है, आपके पास वाटर है, ये सारी चीज़ें पैसे से ही तो आती है ना। तो हर एक रुपये को आपको थैंक यू कहना है। उसके अलावा और फ्यूचर में आप जो भी मनी चाहते हैं उस मनी को एडवांस में थैंक यू कहिए कि thank you so much for my all earnings, thank you so much. मेरे पास अब तक जितनी भी इनकम हुई है, जितना भी मनी आया है, जहाँ कहीं से भी आया है, उस सारे के सारे मनी को thank you so much, I love you. So guys, इस तरह से आपको 2022 में आपने जितने भी निगेटिव इमोशंस क्रिएट किए हैं, जिस भी चीज़ के लिए क्रिएट किए हैं, आपको हर एक चीज़ को, हर एक इंसान को थैंक यू बोलना है, सॉरी बोलना है उसको, और उसके लिए अपने सारी निगेटिविटी को बिल्कुल ख़त्म करके आपको एक नए ईयर में 2023 में फ्रेश स्टार्ट करना है। एक हैप्पी माइंड के साथ आपको जाना है नेक्स्ट ईयर में। सो गाइज, इस तरह से आपको अपने सारे निगेटिव इमोशंस को, सारे ब्लॉकेजेस को ख़त्म करना है, क्लियर करना है, जिससे कि आप एक न्यू फ्रेश स्टार्ट कर सकें, नेक्स्ट ईयर में आप खुशी-खुशी एंटर कर सकें। और इसके बाद मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि फर्स्ट जैन को आपको क्या-क्या एक्टिविटीज़ करनी है, किस तरह से आपको नया, नया ईयर अपने अकॉर्डिंग बनाना है, कि कैसे आप अपने सारे रिजल्ट्स को, आप अपने सारे गोल्स को अचीव कर सकें, आप अपनी डिज़ायर्ड लाइफ को अचीव कर सकें।